सो फ्रेंड्स, मेरे इस वेबसाइट www.astrrovedicconsult.com में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे Planets और उसके फ्रेंडशिप की, यानी Planets जो रहते हैं नाइन Planets और आपस में उनकी फ्रेंडशिप कैसे रहती है, हम उस पर बात करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, प्लैनेट में जो सन है वो मून, मार्स, जुपिटर इसका फ्रेंड है, मरकुरी के साथ न्यूट्रल है, एनिमी है उसका सैटर्न और वीनस। लाइक दैट मून है वो सन मरकुरी उनके फ्रेंड है, Mars Jupiter Saturn Venus neutral है और उनके एनिमी नन है। मार्स के जो फ्रेंड है वो जुपिटर, मून, सन और सैटर्न वीनस के साथ न्यूट्रल है और मरकरी इज एनिमी। जैसे मरकुरी है वो सन वीनस के साथ फ्रेंड है और न्यूट्रल है सैटर्न मार्स जुपिटर के साथ और मून के साथ एनिमी है। जुपिटर है वो सन मून मार्स उसके साथ वो फ्रेंड है और न्यूट्रल है सैटर्न के साथ और एनिमी है मरकुरी वीनस। वैसे वीनस को हम लेंगे तो फ्रेंड है मरकुरी सैटर्न और जो उसके न्यूट्रल है रिलेशनशिप प्लैनेट से वो है मार्स जुपिटर और एनिमी है मून और सन। सैटर्न है, सैटर्न जो शनिदेव है उनके फ्रेंड है वीनस मरकुरी, न्यूट्रल है जुपिटर के साथ और मार्स मून सन उनके एनिमी है। तो जैसा कि मैंने बताया कि बेसिकली Planets को हम डिवाइड करते हैं, दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं और अगर हम देखा जाए तो अपने हिंदी एस्ट्रोलॉजी में उनको बोला जाता है कि देव ग्रह और दानव ग्रह, दो ग्रहों की एक लॉबी है। जैसे आप बोल सकते हैं कि हमारे पॉलिटिक्स में एग्जांपल लो, जैसे बीजेपी और कांग्रेस है, वैसे ग्रहों में भी दो आप बोल सकते हैं दो कैटेगरी है। सॉरी मैं पॉलिटिक्स से इसको रिलेट करूँ, लेकिन मेरा मकसद ये है कि आपको समझाना कि अच्छ-, अच्छे ग्रह और बुरे ग्रह, इसको देव ग्रह बोलते हैं और दानव ग्रह। देव ग्रह में अगर जो आ, इसको लेते हैं उसको सूर्य चंद्रमा मंगल गुरु को लेते हैं, और दानव ग्रह जो कैटेगरी है सूर्य शनि राहु केतु को लेते हैं। और बुध ग्रह यानी बुध ग्रह की सभी बुरे ग्रहों से मित्रता है और बुध ग्रह की गुरु, गुरु ग्रह से सम मित्रता है, यानी मीडियम है, और बुध ग्रह की सूर्य ग्रह से मित्रता है। तो बुध, बुध ग्रह का एक्सेप्शन है, जैसे कि बुध का मैंने बोला कि एनिमी वो मून को मानता है, तो ये एक क्लासिफिकेशन था देवग्रह और दानव ग्रह के बेसिस पे था जो मैंने कैलकुलेशन बताया। दूसरा जो कैलकुलेशन है वो उसको एस्ट्रोलॉजी में नेचुरल बेनिफिक और नेचुरल मैलेफिक उसके हिसाब से क्लासिफिकेशन किया हुआ है। एक और क्लासिफिकेशन यानी बांटा गया है, जैसे जो बेनिफिक है ना, जो फ़ायदा करते हैं हमेशा, वो है मून मरकुरी वीनस जुपिटर, वो बेनिफिक बाय नेचर होते हैं, भाई उनका स्वभाव ऐसा है। और नेचुरल मेलेफिक, नेचुरल मेलेफिक यानी थोड़ा कड़े सख्त जैसे बोल सकते हैं, इसको मैं बुरा नहीं बोलूँगा, लेकिन मेलेफिक है ना उस हिसाब से कि तो ये है नेचुरल मेलेफिक में आएगा Sun, Mars, Saturn, Rahu and Ketu. Okay, moon और मरकुरी हमेशा बेनिफिक नहीं होते। मून जो होता है वो फुल मून और न्यू मून के हिसाब से, जैसा मैंने आपको बताया कि अमावस्या के पास मून बेनिफिक नहीं होगा, पूर्णिमा के आसपास मून बेनिफिक होता है। वैसे मरकुरी अगर किसी जिस ग्रह के साथ रहे वो उस ग्रह का रूप ले लेता है। ओके, सो अगर वो बेनिफिक ग्रह के साथ में है तो बेनिफिक हो जाएगा, मेलेफिक है तो मेलेफिक हो जाएगा। तो इसी तरीके से क्लासिफिकेशन होता है। और इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि जो नेचुरल मेलेफिक है वो हमेशा मेलेफिक, हमेशा बुरा ही प्रभाव दे, या नेचुरल बेनिफिक है वो, वो भी बुरा प्रभाव दे। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो मैंने जो बताया, जो क्लासिफिकेशन आपके सामने जो दिख रहा है वो क्लासिफिकेशन है, उसको that is a full and final classification the base on the base of जो भी एज पर Vedic Astrology मानते हैं, जो मूल त्रिकोण साइंस से हम देखते हैं उसके हिसाब से ये फाइनल क्लासिफिकेशन है, जो कि परमानेंट जो फ्रेंडशिप और एनिमी है, यानी ऐसा ही परमानेंटली ये जो ग्रह ऐसा ही है, यानी परमानेंटली सन जो है वो मार्स का, मून का, जुपिटर का फ्रेंड है, न्यूट्रल मरकुरी के साथ न्यूट्रल है और एनिमी सैटर्न वीनस है। ओके, पर ये इसका परमानेंट वो है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, जो सपोज करो आपके किसी से दुश्मनी है, लेकिन टाइम बीइंग क्या होता है, कुछ ऐसा हालात बन जाता है कि वो आपका दोस्त बन जाता है, तो वो भी एक केस होता है, वो मैं आ, कभी वो तो फिर आ, आगे की कंडीशन या आगे की वो रहती है, लेकिन बेसिक जो फ्रेंडशिप नेचर है, जो टेबल दिख रहा है वो यही है। और इसमें जो बोल सकते हैं बेनिफिक मैलेफिक प्लैनेट मैंने आपको बता दिया, नैसर्गिक देवग्रह दानवग्रह का जो अलग क्लासिफिकेशन है वो भी, वो भी आपको मैंने बताया। और जैसा मैंने बेनिफिक और मैलेफिक को हिंदी में बोलेंगे सौम्य और क्रूर, क्रूर ग्रह जिसको बोलते हैं। जैसे सौम्य ग्रह में आपको मैंने बोला चंद्रमा, बुध, गुरु, शुक्र, और क्रूर ग्रह में सूर्य, मंगल, शनि, राहु, केतु, ये ऐसा आ गया। ओके, सो अभी Planets की जो भी ये चार्ट आप ध्यान में रखिए, ये परमानेंट चार्ट की Planets की फ्रेंडशिप और एनिमिटी है, ठीक है ना। और अभी हम नेक्स्ट क्लास में आगे की जो वीडियोस रहेंगे उसमें हम कंटिन्यू करेंगे। Thank you.